नेया टॉपिक, क्रोमोजोंगल थियोरी आफ इनहेरेटेंस अभी तख हमने सब मेंडल के बारे में पढ़ा और उसके एक्सपेरिमेंट पढ़े, उसके डॉल्स पढ़े तो आज हम पढ़ेंगे गुद मॉर्नेंग आज मैं आपको एक नेया टॉपिक पढ़ाऊंगी क्रोमोजोंगल थियोरी आफ इनहेरेटेंस आज का टॉपिक हमारा क्रोमोसोंगल थियोरी आफ इनहेरेटेंस अब ये क्रोमोसोंगल थियोरी आफ इनहेरेटेंस क्या है देखो अभी तक आपने क्या पढ़ा था मैंडल के एक्सपेरिमेंट मैंडल के प्रिंसिपल और कुछ ऐसे पैटेंस इनहेरेटेंस के जो मैंडल को फॉलो नहीं करते तो मैंडल ने तो बहुत काम किया और मैंडल के जो वर्क था वो किसी ने रिकेगनाईस करा ही नहीं मैंडल ने पी प्लांट में कब काम करना शुरू करा मैंडल ने पी प्लांट में काम करना शुरू करा था 1856 में 1856 में मैंडल ने पी प्लांट के उपर वर्क करा और वो उस समय ना तो कसी को knowledge थी, cell की, chromosome की, cell division की, nucleus कसी को पता नहीं था, उसने तो सर्फ character देखे, और उस देखा कि इसके दो different form हैं, और experiment कर दिया, फिर मैंडल ने अपनी जितना भी work था, उसको publish करा, उसने publish करा अपने work को, 1865 में मैंडल published his work, लेकिन उसके work को किसी ने recognize नहीं करा, किसी ने accept भी नहीं करा, उसका work recognized हुआ, उसकी death के, बहुत साल के बाद, और his work was recognized in 1900 में, उसके work को recognize करा, लोगोंने, तो सबसे पहले हम इस theory में जाने से पहले, क्या करेंगे, यह पढ़ेंगे, कि मैंडल का work क्यों recognize नहीं हुआ, मैंडल डाइड इन 1884, मैंडल की जो death हो गई थी, वो 1884 में हो गई थी, लेकिन उसका work कब recognize हुआ, 1900 में, तो सबसे पहले मैं आपको पताऊंगी, कि what is the reason behind non-acceptance of Mendelian work, पहले हमने क्या पढ़ा था, what is the reason for the success, Mendel के success का reason क्या था, अब हमने क्या पढ़ना है, कि what was the reason that while his work was not recognized by Charles Darwin और दूसरे जो उस समय के scientist worker थे, उन्होंने उसके काम को क्यों recognized नहीं करा, सबसे पहला reason था, मैं क्या बतारी हुआ आपको, reason for non-acceptance of Mendelian work, the first reason क्या था उसका, the first reason was, there was no discovery of what, microscopy, there was no proper microscopy, जो आपके microscope है, उसकी, there was, this is one reason, क्योंकि जब भाई देखो, microscope ही proper नहीं है, तो आप कैसे cell देखेंगे, कैसे nucleus, कैसे chromosome, है न, आज के दमाने में electron microscope है, और बहुत sensitive microscope है, but that time there was no, secondly, आज आपको, communicate करना है, अब देखो, covid time चल रहा है, सब बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं, कैसे, online, तो आज क्या है, communication कितना strong है, मेरा वीडियो, आप दो मिनट के बाद देख लोगे, लेकिन उस समय क्या problem थी, there was too much of communication gap, उस समय, बहुत problem थी, communication की, कि जो उसने work publish करा, वो लोगों तक पहुंचा, कि नहीं पहुंचा, और लोगों ने उसको अच्छे से पढ़न नहीं पाए, तो there was a problem for what, communication, एक, ये भी बड़ा factor था, क्या, communication का, अगर आप किसी बात को communicate नहीं करेंगे, दूसरे तक नहीं पहुंचाएंगे, तो how the people will assess whether it is correct or not, the communication was one factor, फिर, मेंडल ने क्या कहा था, मेंडल ने क्या concept दी थी, मेंडल की concept थी, he has given the concept of, concept of factor, उसने कहा कि क्या है, factors है, जो कि किस pattern में रहते हैं, discrete pattern में रहते हैं, मेंडल has given the concept of factor, which are present in discrete form and he also said, there is no blending, है न, मेंडल ने कहा था, कि trait कभी blend नहीं होते हैं, जब कि हमने example पढ़ लिया है, co-dominance पढ़ लिया है, incomplete dominance पढ़ लिया है, there is the blending of trait, blending होती है, ठीक है, अच्छा, फिर उससे भी बड़ी बात, मेंडल ने बहली बार, क्या करा जो experiment करें थे, उसका एक mathematical analysis दिया, उसको statistics से work out करा, possibility निकाली, probability बताई, जो कि आम लोग उसको accept नहीं कर पाए, जो उसके colleagues थे, workers साथ के लोग थे, उन्होंने भी उसको accept नहीं करा, कि भाई ये क्या कर रहा है, ये मेंडल, तो he has given what, क्या दिया उसने, mathematical, mathematical, and statistical analysis, ये उसने statistical analysis करा, अलाकि आज हम फिर से statistical analysis करते हैं, mathematics अप्लाई करते हैं, probability के rules अप्लाई करते हैं, अप unit square में, लेकिन, that time, it was very new, and nobody accepted it, then, सबसे और भी इससे बड़ी problem थी, कि he could not give physical evidence, वो क्या करा, कोई चीज मैं कहती हूँ भई देखो, ये एक pen है, and it writes, so I show you this pen, and I make this pen right, तो ये क्या है, एक physical evidence है, मैं दिखा सकती हूँ उसको, तो जो मेंडल था, वो अपने factors को, physically show, नहीं कर सका, physically proof, तो उसमें, there was, ये कह था, physical proof की deficiency थी, इसके इलावा, और क्या problem थी, ये समें बेंडल क्यों नहीं कर सका, क्योंकि, there was no discovery of cell division, जब, cell की ही discovery नहीं हुई थी, तो the cell division कैसे होता, तो उसमें, cell division के बारे में, नहीं माँ बता था, there was no discovery of chromosome, chromosome की बारे में नहीं पता था, meiosis cell division क्या होता है, mitosis cell division होता है, कुछ नहीं पता था, so what I have taught you, what are the reason, क्या कारण थे, कि मेंडल के काम को, लोगो ने accept नहीं करा, जो उस समय के साइंटिस थे, क्यों, मेंडल एक्सपरिमेंट कर लिया, बहुत पहले, he published in 1865, and he died in 1884, but his work was recognized in 1900, what was the reason, Microscopic की proper discovery नहीं थी, communication gap था, फिर, he could not explain, the concept of factor, discrete pattern, blending, उसमें बता, उसने ये कहा कि blending नहीं होती, तिकर उसने ये नहीं बताया कि क्यों नहीं होती, फिर, उसने उसका mathematical analysis कर आपने एक्सपरिमेंट का, this analysis people has not accepted, then he has not given physical factor, कि this factor, this is a gene, to which he called as a factor, and that time, there was no discovery of cell division, तो ये क्या थे हमारे, मेंडल के, non-acceptance के reason, ठीकिन, अच्छा, अब हम पढ़ेंगे, की, ultimately, आज हम कहते हैं, की, मेंडल, is a father of genetics, तो अब हम उसको father of genetics, क्यों कहते हैं, क्योंकि उसका work, बाद में, सब लोगों ने क्या करा, recognize कर लिया, तो जब सब लोगों ने उसका recognize करा, तो there must be somebody, who must have given, a proof, तो Sutton and Bovary, W Sutton, 1902 में, Walter Sutton, Sutton and Theodore Bovary, यह नाम आपको बहुत याद रखने हैं, यह बड़े important नाम है, इन दोनों लोगों ने, after the discovery of cell division, यह आपको सब को पता है, कि cell किस ने discover करी, Robert Hooke ने, Robert Brown ने, Nucleus discover करा, Rudolph Virtue ने, cell division करा, है ना, और उसके बाद में, जब cell division की discovery हो गई, तो किस ने, Sutton and Bovary, इन लोगों ने, Mendel के experiment को, क्या करा, compare करा, किस से, Miosus cell division से, Mendel के experiment क्या है, hybridization, that is sexual reproduction, and Miosus cell division, is a first step, for gamete formation, during sexual reproduction, अपने 11th class में पढ़ाया ना, Miosus cell division सब बच्चों को, बहुत मुश्किल लगता है, फिर भी, मैं कोशिस करूँगी, कि तुमें, simple language में बताऊं, जिससे कि तुम समझ जाओ, और अगर किसी बच्चे को, किसी भी student को, कहीं कोई doubt, या problem होती है, तो वो मेरे वीडियो में comment कर सकता है, और मैं उसका answer उसको comments में बेज दूँगी, तो चलिए, अब हम अपने topic को आगे बढ़ाते हुए, क्या है कि Sutton and Bovary ने क्या करा, comparison करा, किसके बीच पे, meiosis cell division और bendel का experiment, ठीक है, ये मैं division करती हूँ, this is meiosis cell division, and this is mendel's experiment, mendel के experiment को मैं क्या करती हूँ, compare करती हूँ, ठीक है, आप देखो, जो हम mendel के experiment करते हैं, तो हम कौन सी term में करते हैं, हम कहते हैं, dominant and recessive alleles, means, ऐसे कहते हैं न, हम कहते हैं कि, mendel का experiment is, homozygous, dominant, simple, आपने करा, mendel का experiment, और, ठीक है, फिर, जब हम meiosis cell division पढ़ते हैं, तो which study, in which term, meiosis cell division, आप कौन सी term में पढ़ते हैं, मियोसिस, बताईए, कौन सी term में हम meiosis cell division पढ़ते हैं, meiosis we study, in terms of number of chromosome, किसकी term में, number of chromosome, और यहाँ पर हमने पढ़ते हैं, unit factor, यह क्या है, एक factor है, factor of unit, यह हम, किसकी term में पढ़ते हैं, mentor के experiment, and this will study, in terms of, number of chromosome, ठीक है ना, आप पढ़ते हो कि deployed, we say, इदर deployed, 2N हम पढ़ते, means two sets of chromosome, अगर आप फी plant ले लो, human being ले लो, यह से human being में 23, pairs of chromosome, ठीक है, अब meiosis cell division में, what happens in, meiosis cell division, meiosis cell division आपने पढ़ा है, meiosis 1, meiosis 2, meiosis 1 में क्या अचा है, prof is 1 के अंदर, आपको पता है, कि, this division, completes within two phases, meiosis 1, meiosis 1 में, आपके पास में क्या है, prof is 1, matter phase 1, you have matter phase 1, anaphase 1, then you have teraphase 1, फिर short, then you have, what short? interkinesis, prof is 1, is further divided, जिन बच्चों को, यह समझ में नहीं आया है, मैं अपने next video में, यह explain करता हूँ, पर आज, आप इसको short में समझा, तो मियोसस 1 जब होता है, तब क्या है, कि क्रोमोजोम, किस stage में होते हैं, यह फॉर्म, बाइवेलेंट, ठीक है, बाइवेलेंट के बाद में, यह फॉर्म वोट, क्या बनाते हैं क्रोमोजोम, ठीक हैं क्रोमोजोम, ठीक हैं क्रोमोजोम, क्या बनाते हैं क्रोमोजोम क्या करते हैं, सेपरेट होते हैं, क्रोमोजोम सेपरेट, but their chromatin their chromatin fibers जिसे उनके chromatin fibers होते हैं वो synaptic point पर जुड़े रहते हैं what separate chromosomes ठीक है और इसके बाद हमारा क्या होता है meiosis 2 meiosis 2 में it is the separation of chromatin आपको पता है कि one chromosome is made up of two chromatids एक chromosome में दो chromatids होते हैं तो meiosis 2 में कौन separate होते हैं chromatids आप कह सकते हैं कि DNA सबका separation होता है और यह जो आपका 2N है यह किसमे convert हो जाता है you get here only you get haploid और यहां पर आपको 4 haploid daughter cell में जाते हैं अब हम किसकी बात करें मेंडल्स एक्सपेरिमेंट के मेंडल के एक्सपेरिमेंट में क्या है कि factors कहां है pair में factors pair में जब वो gamete बनाएंगे तो क्या होगए gamete factor separate हो गए ठीक है और यह क्या है हमारे gametes factor separate हो गए अब जब fertilization हुआ the two factors come together and factor फिर से किस condition में आगे pair में आगे pair में भी homozygous और heterozygous ठीक ऐसा ही कहां हुआ meiosis cell division में meiosis cell division में क्या हुआ कि जो deployed cell थी जब chromosome का number क्या था double set में था तो meiosis one में ये क्या division हो गया heploid हो गए meiosis two मे meiosis two मे chromated separate हो गए chromated separate हो गए and these are called what is gametes ये भी gamete है और ये भी gamete ठीक है अब आप देखो इस gamete हो इससे compare करो in according to Mendel gamete has only one allele according to meiosis cell division there is single set of chromosome है ना meiosis cell division में gamete के अंदर chromosome का एक set है ठीक है और gamete में Mendel के एक्सकॉरिमेंट के अंदर according only one allele is there दोनों एक ही चीज है और जब ये दोनों gamete fuse हुए diploidy restore होगे जाइगोट बन गया अब यहां पर भी जब female gamete और male gamete ये haploid haploid when they fuse together diploidy is restore है ना जब meiosis cell division होता है क्यों होता है meiosis cell division meiosis cell division होने का एक reason है कि to gain what haploidy एक set जसे कि fusion होई तो diploidy restore हो जाए same thing है so certain and वह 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 रिसेट कि mendel का experiment और meiosis cell division कोई दो चीज नहीं है this is one and the same thing and they said and then they have given a theory after doing the parallelism उसने इन दोनों को compare किया और बताया कि ये दोनों चीजें एक दूसरे के क्या हैं parallel है and then he gave a theory और उस theory को हम क्या कहते हैं chromosomal theory of inheritance ठीक है अब मैं आपको एक बहुँआद चोटा से एक्जाम्पल बताते say for example आप अपने घर से डेली जा रहे है ठीक है कहीं भी आपका घर है तो आप एक बस में बैठ के your parent says my child is going to डेली ठीक है आपके पैर्णस ने कहा मेरा बच्चा हमारी जगा से डेली जा रहे है अब ड्राइवर ने कहा कि ये बस डेली जा रही है इन दोनों बातों में क्या फरक है तुम भी डेली जा रहे हो बस भी डेली जा रही है बस अब आप इमेजन करो सोचो बस क्या है क्रोमोजोम और उसके उपर यू आर सिटेंग नॉट अनली यू दे में भी फॉर्टी बॉर पैसेंजर्स तो वो जो सारे फॉर्टी लोग है वो क्या है जीन्स वोट इस क्रोमोजोम जीन्स त्योरी आप भी रुख जाएंगे यूर पैटन अफ ट्रैवलिंग फ्रॉम यूर होम तिल डेली वोट बी पैरलल तो दर पैटन अफ मुवमेंट अफ बस जहां जहां पर वो बस जाएगे आप भी मही जा रहे तो ठीक ऐसे ही जीन्स जो है जो मेंडेलियन फाक्टिस हैं हम जीन्स कहते हैं वो कहाँ लोग एट करते हैं क्रोमोजोम के ओपर और जहां जहां पर क्रोमोजोम जाता है वहां पर वो जीन्स जाते हैं This is what क्रोमोजोमा थeorी ऑफ अब हम इसको एक टेकनिकल लांवेज में जैसा कि आपको एक्जाम में लिखना होते एक्जाम में तो आप ऐसा नहीं लिख सकते दो बाते होती ही देखो एक हमें समझना होता है दूसरा हमें अपने को प्रोड्यूस करना है कहां आंसर की फॉर्म में जिससे की जो हमारा आंसर पढ़ने वाला है वो convinced हो जाए अब आप यह बस का example तो लिखोगे नहीं तो आप क्या लिखोगे कि what are the different important points of chromosomal theory of inheritance चीक है क्या point है कि सबसे पहले first point of chromosomal theory of inheritance कि factors factors किसके mental के जिनको आज हम क्या करते हैं genes ठीक है we call them what genes and chromosome जो genes और chromosome है हमारे they are parallel so genes are located on chromosome genes कहां पर present है chromosome के ऊपर present है ठीक है अच्छा अब क्या है कि genes भी पहल में होते हैं और chromosome पहल में होते हैं ठीक है ऐसा नहीं है देखो for example आपका यह chromosome homologus पहल है यह ठीक है suppose this is capital R small r capital y small y तो यह दोनों क्या है आपके this is a pair of chromosome यह एक chromosome का पैर है and this is a pair of gene ठीक है और यह pair of आप क्या कहते हैं इसको allele pair of allele so they both occur in pair the second point is they both are found in both are occurred in pair दोनों कौन सी फॉर्म में होंगे पैर की फॉर्म में होंगे जेन्स आ लोकेट on chromosome both chromosome and genes are found in the form of pair अब नेक्स इस इन गामेट इन गामेट गामेट में हम पड़ते है न की this is a gamete in a gamete there is only only one allele and so as there is only there is only one chromosome only one chromosome इसको हम कहते है इसको हम कहते हैं ठीके and the last point that at the time of fertilization किस समय जब क्या होगा fertilization होगा they both दोनों के दोनों क्या करते हैं restore what diploidy they both restore diploidy this is chromosomal theory of inheritance क्या हमने पड़ा कि it is the chromosome which carry the genes genes are not alone the pattern of inheritance of gene is parallel to the pattern of inheritance of chromosome chromosome और gene एक साथ चलते हैं आप बस में बैठे हैं आप वहीं जाएंगे जहां पर बस जा रही है ठीक है तो आपने यह chromosomal theory of inheritance travel कर ली ना समझ में आया फिर भी अगर कहीं किसी student को doubt हो तो वह मुझे comment करके पूछ सकता है I will be giving you right answer और next topic हम पढ़ेंगे linkage लेकिन उसके लिए हमें meiosis cell division पढ़ना बहुत जरूरी है तो मैं अपने next video में आपको meiosis cell division explain करूंगी short में जिससे की आने वाला topic हम समझभाएं thank you